हेलो बच्चों, welcome to doctors adda. मेरा नाम है भारती और मैं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर हूँ। आज का ये सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि नीट में रहते हैं छः साढ़े छः महीने। अब साढ़े छः महीने जब नीट में रहते हैं तो आ, मेरे हिसाब से अब शायद एक महीने बाद या पंद्रह दिन बाद या फिर अभी कुछ टाइम से ही आप लोगों को मॉक टेस्ट दे देना शुरू कर देना चाहिए, है ना, कि पता चले कि हम लोग कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। हर बैच के टेस्ट होते हैं, टेस्ट में क्या नंबर आ रहे हैं, किस तरह से हमें वो टेस्ट देने चाहिए, किस तरह से हमें मॉक टेस्ट देना चाहिए ताकि आपकी प्रोग्रेस उन्नति होती रहे। तो ये video पूरा उसी पे है, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगी, डिस्कस करूंगी कि कुछ कौन सी common mistakes हैं जो बच्चे करते हैं वाइल डूइंग मॉक टेस्ट या क्वेश्चन प्रैक्टिस ले लो, और उनको कैसे सुधारा जा सकता है, किस माइंडसेट के साथ, किस अप्रोच के साथ हमें मॉक टेस्ट देना चाहिए। क्योंकि एज अ स्टूडेंट जब मैं तैयारी कर रही थी तो मुझे भी बहुत सारी चीजें ऐसा लगता है कि काश ये पहले पता होती तो शायद कुछ हो जाता, है ना। तो आपके साथ आपको कभी ये बाद में जाके ना लगे तो इसलिए आपको बता रही हूँ कुछ प्रॉब्लम जो शायद मैंने फेस करी थी, कुछ प्रॉब्लम जो शायद बच्चों के थ्रू मुझे पता चलती है, वो सारी common mistakes और वो एनालिसिस के साथ कि यार मुझे पता है कि अगर मेरे पास इतने बच्चे हैं, मैं पढ़ा रही हूँ, उनको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो ये काफ़ी सारे बच्चों की प्रॉब्लम है, तो उन प्रॉब्लम को सॉल्व करने का मुद्दा सारा अब यहाँ पर है। तो ये video पूरी देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि हर मॉक टेस्ट में आप लोगों को प्रोग्रेस करनी है। ग्राफ भले ही स्लो एंड स्टेडी जाए लेकिन ऐसे जाना चाहिए, ऐसे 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 नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं common mistake क्या है। एक जो सबसे बड़ी common mistake मैं देखती हूँ ना बच्चों के अंदर जब वो मॉक टेस्ट दे रहे होते हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, वो होती है कि वो कभी क्वेश्चन को ढंग से पढ़ते ही नहीं है, है ना। और खासकर वो क्वेश्चंस जिसमें नॉट correct, incorrect, correct, ये सारी चीजें दे रखी होती है और बच्चा क्वेश्चन ढंग से पढ़ता ही नहीं है। सबसे बड़ी मिस्टेक, सबसे बड़ी मिस्टेक जिसमें आता हुआ क्वेश्चन बच्चा गलत करके आता है, ना वो क्वेश्चन ढंग से पढ़ता है, ना ही दूसरी चीज, ना ही वो स्टेटमेंट सारी पढ़ता है। अब जिसकी वजह से ना हमारा पूरा का पूरा एक आंसर गलत हो जाता है और हमें मिलते हैं गिफ्ट में माइनस फाइव, है ना, माइनस फोर भी नहीं बेटा जी, माइनस फाइव हम लोगों को मिलते हैं। तो जो पहली common mistake है वो है कि बच्चे क्वेश्चन ढंग से नहीं पढ़ते हैं और बहुत सिली मिस्टेक है यार ये, बाद में खुद ही रिग्रेट करते हैं कि यार मैंने incorrect को correct पढ़ लिया, यार मैंने नॉट correct को correct पढ़ लिया। बाद में क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत, बाद में पचना पछताने से कुछ नहीं होता।
दूसरी कॉमन मिस्टेक, जब एक, एक आप एक फुल लेंथ पेपर लगाते हो या फिर आपका बैच टेस्ट है जो कि मान लो तीन घंटे बीस मिनट का होता है, या फिर आप अलग से आपके पास बुक है जहां से आप क्वेश्चन लगा रहे हो कि यार मुझे एक पेपर पूरा सॉल्व करना है और ये इसको मेरे को तीन घंटे बीस मिनट में सॉल्व करना है। लेकिन जब हम लोग सॉल्व कर रहे होते हैं तो हम लोग हो जाते हैं थोड़ा लीनिएंट कि यार चल दस पंद्रह मिनट और ऊपर हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा। नहीं, हमें जब भी मॉक टेस्ट सॉल्व करना है, बच्चे क्या करते हैं कि तीन घंटा बीस मिनट नहीं, है ना, वो कितना भी टाइम ले रहे हैं, पूरा पूरा दिन लगा रहे हैं एक मॉक टेस्ट को सॉल्व करने के लिए या बहुत जल्दीबाजी में सॉल्व कर रहे हैं। तो ये दूसरी मिस्टेक होती है जो एक बच्चा करता है वाइल प्रैक्टिसिंग आपका मॉक टेस्ट, जिसके वजह से आप जब एक्चुअल मॉक टेस्ट या पेपर देने जाते हो ना, आपसे टाइम मैनेज नहीं होता। बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ा इशू है। तीसरा बड़ा इशू, बच्चे Negative Marking को ऐसे निग्लेक्ट करते हैं, ऐसे भूल जाते हैं जैसे ही हमारे बगल में मिस्टर इंडिया खड़ा है और वो हमें दिख नहीं रहा है। हमें पता है यहां पर मिस्टर इंडिया है, लेकिन हम देखना नहीं चाह रहे हैं। हमें पता है कि अगर मैं इस क्वेश्चन में तुक्का लगाऊंगा तो हो सकता है कि मेरे को चार नंबर मिल जाए, लेकिन यह भी हो सकता है कि मेरे Negative Marking हो जाए और मेरे पांच नंबर चले जाए। तो ये जो तुक्केबाजी करते हो ना, ये जो Negative Marking को इग्नोर करते हुए चल रहे हो, है ना जी, तो इसके वजह से बहुत सारा नेगेटिव जाता है मार्क्स, आपका ड्रॉप होता है स्कोर। और ये बहुत बड़ी फैक्टर है क्योंकि बहुत सारे बच्चे को ऐसा लगता है कि यार अभी हमारे पास टाइम है, कर देता हूं, तुक्का मार लूंगा, अगले टेस्ट में देख लूंगा। नहीं, अगर आप अपने अंदर आदत नहीं डालोगे ना कि मुझे तुक्का नहीं मारना है, मुझे Negative Marking नहीं करनी है, तब तक आपका स्कोर नहीं बढ़ सकता। तो आपको ये आपकी तीसरी कॉमन मिस्टेक है जो हर बच्चा कर रहा है। चौथी कॉमन मिस्टेक है, पता ही नहीं चल रहा है क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। कभी-कभी एग्जामिनर क्वेश्चन को बहुत टेढ़ी मेढ़ी तरह से घुमाता है और हमें देख के लगता है कि यार ये वाला क्वेश्चन तो मुझे आता है, लेकिन वो क्वेश्चन हमसे नहीं बनता। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उसने, एग्जामिनर ने कंसेप्ट के बेस पे वो क्वेश्चन घुमा दिया होता है। और जज-, जैसे ही क्वेश्चन घूमता है तुम्हारा दिमाग घूम जाता है और कॉन्फिडेंस हो जाता है बिल्कुल लो। तो ये चौथी कॉमन मिस्टेक है जो मुझे बच्चों में दिखाई देती है जब वो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं पेपर। एक पांचवी मिस्टेक जब हम लोग कर रहे होते हैं, जब हम लोग अपना खुद से पेपर दे रहे होते हैं ना, तो हम लोग एक क्वेश्चन में पांच दस मिनट लगे रहते हैं, जिससे हमारा टाइम बाउंड प्रैक्टिस भी नहीं हो पाता। और दूसरी चीज, हम एक ही क्वेश्चन को इतना टाइम दे देते हैं कि वो पॉसिबल ही नहीं है कि तुम एक क्वेश्चन को नीट के एग्जाम में बैठ के इतना टाइम दे दो। एक क्वेश्चन पे पांच दस मिनट नहीं लगाने हैं। ये आपकी फिफ्थ मिस्टेक है जो हर बच्चा कर रहा है while doing mock test, while practicing question. अगर आप सिर्फ नॉर्मल प्रैक्टिस कर रहे हो तो चलो आप एक क्वेश्चन पे टाइम लगा सकते हो, लेकिन मॉक टेस्ट के टाइम पे आप एक क्वेश्चन पे पांच से दस मिनट नहीं दे सकते हो। अगर आप किसी क्वेश्चन पे इतना अटक रहे हो, छोड़ो उस क्वेश्चन को और आगे बढ़ो, दूसरा क्वेश्चन देखो, क्योंकि अगर वो क्वेश्चन नहीं हुआ दो चीज खराब होंगी, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस नीचे जाएगा और आपका टाइम खराब होगा और आप आगे वाले क्वेश्चन को उतना टाइम नहीं दे पाओगे जितना वो क्वेश्चन डिजर्व करता है। अब इनको ठीक कैसा होना करना चाहिए, क्या अप्रोच होना चाहिए? सबसे पहली अप्रोच यही है बेटा जी, प्लीज तुक्का नहीं मारना। जिस क्वेश्चन में भी अगर आपको लग रहा है ना फिफ्टी फिफ्टी लग रहा है, तो फिफ्टी फिफ्टी में भी वो आंसर मार्क मत करके आओ। माइनस फाइव बहुत ज्यादा खराब लगेगा तुम्हें कि यार मेरे सात सौ बीस बन रहे थे, सात सौ पंद्रह आ गए अगर मैं इसमें तुक्का नहीं मारता तो, है ना। तो यार ये तुक्काबाजी नहीं करनी है, अपने क्वेश्चन अपनी स्टेटमेंट ढंग से पढ़ना है। बहुत सिली मिस्टेक है and trust me, trust me, मैं बोल रही हूं, बहुत रिग्रेट होता है बाद में अगर हम लोग आता हुआ क्वेश्चन गलत करके आते हैं। टाइम को मैनेज करते हुए चलो, एक क्वेश्चन पे ज्यादा टाइम नहीं लगाना है, टाइम बाउंड प्रैक्टिस करनी है जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, और तीन घंटे बीस मिनट का टाइम लेके चलना। और मैं तो कह रही हूं वो टाइमिंग लेके चलो जिस टाइमिंग पे आपका नीट का एग्जाम होता है, दो बजे से पांच बीस तक का टाइम डेली जब भी मॉक टेस्ट कर रहे हो इसी टाइम स्पैन के बीच में चलो। एनालाइज करो कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है, है ना। घूमने की एग्जामिनर का काम है तुम्हें घुमाना, वो घुमाएगा लेकिन तुम्हें घूमना नहीं है और टाइम बाउंड प्रैक्टिस ही करनी है। तीन घंटा बीस मिनट लेके प्रैक्टिस करनी है। और एक और चीज जो आपको याद नहीं है, आप जितनी बार मॉक टेस्ट दे रहे हैं उतनी बार बेटा जी आपको ओएमआर फिल करनी है, क्योंकि ओएमआर में मैंने खुद ने बहुत बड़ी मिस्टेक करी थी। एक गोला छूटा, उसकी जगह दूसरे क्वेश्चन का भरा और सारे गोले गलत भरते गए। तो ओएमआर प्रैक्टिस होनी चाहिए और ओएमआर प्रैक्टिस तभी होगी जब आपने मॉक टेस्ट के टाइम पे ओएमआर प्रैक्टिस करोगे। अब ओएमआर प्रैक्टिस कैसे करी जाए, ये सारी चीज, ये मॉक टेस्ट कहाँ से आएंगे मेरे पास कि मैं मॉक टेस्ट दे सकूं? तो आप लोग doctors adda पे, अड्डा 247 की ऐप पे जाके ले सकते हैं एक प्रैक्टिस कॉम्बो जो कि पड़ेगा आपको बहुत अफोर्डेबल कॉस्ट पे। आपको कोड यूज करना है Z B B S zoology by Bharti Singh. अब वो कोड यूज करके अब इस प्रैक्टिस कॉम्बो में क्या मिल रहा है आपको, मिल रहा है एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट सीरीज जिसमें आपको मिल रही है बीस टेस्ट और ओएमआर शीट्स। फिर आपको मिल रहा है रैंक बूस्टर टेस्ट। अब इसमें क्या है, आपको हर सब्जेक्ट की चार बुक्स मिलेंगी, एक assertion reason, statement based, match the following और फिलिंग द ब्लैंक्स। लेकिन यानी कि चारों टाइप ऑफ क्वेश्चन आपके हर सब्जेक्ट के कवर हो जाएंगे। तीसरी अगर मैं बात करूं बेटा जी, तीसरा चीज आपको मिल रही है एनसीईआरटी कनेक्ट, जहां पर एनसीईआरटी की हर लाइन से क्वेश्चन उठा के डाले गए हैं।
तो आप खुद सोचिए कितना इम्पोर्टेंट है और आपको ये प्रैक्टिस कॉम्बो लेना ही चाहिए। और अगर नहीं ले पा रहे हैं, आपके लिए वो प्राइस अफोर्डेबल नहीं लगेगा आपको, तो आपसे मैं बोलूँगी कि एन बी टी एस ज़रूर परचेस करिए और आपका रैंक बूस्टर टेस्ट सीरीज बिल्कुल परचेस करिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब भी आप मॉक टेस्ट दें, इन कॉमन मिस्टेक्स को अवॉइड करिएगा और इन सारे पॉइंट्स पर ध्यान दीजिएगा जब आप मॉक टेस्ट करते हैं। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि क्या आपका प्रोग्रेस हो रहा है। और कोई भी अगर क्वेश्चन हो आपके दिमाग में तो प्लीज़ डू कमेंट और stay tune on doctors Adda. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब दी चैनल।